अब यूपीएससी की तैयारी के लिए दिल्ली या इलाहाबाद आने की जरूरत नहीं है, क्योंकि Civilsdaily कराने जा रहा है आपकी प्रिपरेशन सीडी यूट्यूब क्लासेस के माध्यम से, जहां हम लेकर आ रहे हैं डेली बेसिस पर करंट अफेयर्स और स्टैटिक पोर्शन के टॉपिक्स, Prelims, मेंस और इंटरव्यू को मद्देनजर रखते हुए तमाम वीडियो लेक्चर्स और मेंटरशिप गाइडेंस, वो भी बिल्कुल निशुल्क। हम अपना टाइम इन्वेस्ट करते हैं ताकि आप अपना कीमती वक्त सही जगह, सही डायरेक्शन में इस्तेमाल करें। Press the bell icon and subscribe to our channel to follow hashtag CDrituals. नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, स्वागत करता हूं Civilsdaily के यूट्यूब चैनल पे, यूट्यूब क्लासेस पर, जहां आज हम बात करेंगे यूपीएससी Prelims मेन से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट एंड रेलेवेंट टॉपिक्स पर from the Hindu editorial and op-ed analysis section. So इस चर्चा में आगे बढ़ने से पहले हम अपने कल के MCQs पे नज़र डालेंगे, जहां मैंने आपको दो क्वेश्चंस दिए थे और उसका सही जवाब जानने के लिए ये ग्रीन कलर में मैंने हाईलाइट किया है। um, इस क्वेश्चन का आंसर होगा सी एंड इस क्वेश्चन का आंसर होगा A. That's the final answer. अगर आपका आंसर मैच नहीं करता है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए so that we can share the explanation as well. और अगर आपका आंसर मैच करता है तो you are in the right direction and well done. So आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, आज है 22 दिसंबर और तारीख है वेंसडे। सो, आज के कुछ इंपॉर्टेंट Editorial Analysis के बाद हम बात करेंगे। um, और आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है so please request you to please subscribe our channel, क्योंकि अभी भी हमारे जो व्यूवर्स हैं वो 50% ऑफ the viewers अभी भी नॉन सब्सक्राइबर्स हैं जो देख रहे हैं। अगर आपको लगता है कि we are adding value to your preparation, so please subscribe and hit the bell icon. Once you hit the bell icon तो जितने भी पोस्ट हमारे निकलती हैं, 4 से 5 पोस्ट डेली की, आपको नोटिफिकेशंस आती रहेंगी। इनफैक्ट जो हमारा कम्युनिटी पोस्ट है उससे रिलेटेड भी हम CSAT और डेली मोटिवेशन या फिर इंपॉर्टेंट बर्निंग इश्यूज टॉपिक हम इंट्रोड्यूस करते हैं, ताकि at the moment right time पे आपका जो करंट अफेयर है वो अपडेट हो सके। ओके, सो चलते हैं अपने Editorial and Op-ed analysis पे। तो आज की कुछ 3-4 न्यूज़ थी। एक तो ये है changing the iconography of power. अगर मेरे पास टाइम मिलेगा तो मैं इसको कवर करूंगा, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, लेकिन एक एक सेक्युलरिज्म का एंगल इसमें दिख रहा है, बहुत ज़्यादा डिटेल में कवर नहीं किया है, ये सिर्फ एक डिबेट है, लेकिन जो ऑथर हैं जिन्होंने ये लिखा है वो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लिखा है। मोदी जी की पूरे जो कार्यकाल है 2014 से लेकर और अब तक का सारा पर्चा चिट्ठा निकाल के यहाँ रखा हुआ है। अच्छा आर्टिकल है, आम, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम आते हैं, डिस्कस करते हैं how the code on wages legalise bonded labour. ये जो बंधुआ मजदूरी नाम होता है ना Bonded Labour का, उससे रिलेटेड आज ये आर्टिकल है, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जो हमारी ऑथर हैं सौम्या जी, उन्होंने आ, बहुत माइन्यूटली, बहुत डीप जाके दो तीन रूल्स को मेंशन किया है यहाँ पे। हालांकि हम रूल्स वगैरह इतने इंपॉर्टेंट नहीं हैं यूपीएससी के प्रिपरेशन में, हम बहुत डीप नहीं जाएंगे लेबर ऑर्गेनाइजेशन में, क्योंकि फिर ये ईपीएफओ में चला जाएगा, ईपीएफओ के टॉपिक्स में चला जाएगा, ठीक है। हम ओवरऑल देखेंगे, होलिस्टिक अप्रोच लेंगे कि क्या जजमेंट है, क्या होता है ये कोड बिल, ठीक है, क्यों इंट्रोड्यूस किया गया है, और फिर जो मजदूर हैं, जो आम आदमी हैं बेसिकली, जो जिनके पास जो लैंडलेस लेबर हैं, उनको क्या प्रोटेक्शन मिल सकती है हमारे प्रियम्बल से, कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। और फिर एक केस स्टडी के साथ भी हम इसको समझेंगे, ठीक। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो Bonded Labour है, ठीक है, डेप्ट bondage is a form of slavery, ये कहीं ना कहीं ये गुलामी का प्रतीक है, ठीक है। ये एक तरीके का आ, मतलब कि आप कुछ कुछ बदले में कुछ आप दे रहे हो, लेकिन उसके बदले में आप इनसे इतना कुछ ले रहे हो कि ये उस कर्ज से निकल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। अगर अलग अलग तरीके से लेंडर्स का नाम लिया जाता है, जैसे साहूकार वगैरह हो गए, ज़मींदार हो गए, या फिर बड़े साहूकार हो गए मंडी में, ठीक है। ये लोग पैसा लेंड करते हैं लेबर्स को, ठीक, कितने भी हो गए, एक हज़ार रुपये से लेकर डेढ़ दो लाख तीन लाख रुपए तक, ठीक है, जैसे जैसे ज़रूरत पड़ती है लेबर्स की। और फिर उसके बदले में ये उनसे काम करवाते हैं, ठीक है, मजदूरी करवाते हैं, और वही मजदूरी एक टाइम के बाद बंधुआ मजदूरी हो जाती है, और वो बंधुआ मजदूरी Bonded Labour जो है वो स्लेवरी का रूप ले लेती है, क्योंकि वो बेचारा उस विशियस साइकिल से निकल नहीं पाता है। क्यों निकल नहीं पाता है? क्योंकि बहुत सारे इसके इंडेक्सेस हैं, जैसे एम्प्लॉयर क्रेडिट यहाँ पे मेंशन किया हुआ है in the first paragraph, by allowing employers to extend limitless credit advance. अब चाहे वो स्पेसिफिक रेट में हो चाहे अनस्पेसिफिक रेट में हो, उनको क्या होता है कि एक लीगली वो बाउंड हो जाते हैं, ठीक, क्योंकि उनकी भरण पोषण की प्रक्रिया चलनी चाहिए, उनकी फैमिली है, तो उस सिचुएशन में यहाँ पे एग्रीकल्चरली वो बाउंड हो जाते हैं। और कहा जाता है यार कि देखो इनफॉर्मल सेक्टर इंडिया में बहुत ज़्यादा है, जितने भी ये लोग हैं Bonded Labour हैं, ये इमेज देख रहे हो आप, ये इमेज देख रहे हो आप, ये इनफॉर्मल सेक्टर में ही आते हैं। इनफॉर्मल सेक्टर मतलब कि भाई इनके पास कोई फिक्स्ड जॉब नहीं है, नाइन टू सिक्स वाली जॉब नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड ये पूरा मुद्दा है। तो हम पीडीएफ के थ्रू इसको समझते हैं कि क्या है ये मुद्दा। जीएस पेपर थ्री से रिलेटेड है, टू मेरा मानना है टू वन ये होलिस्टिक ओवरऑल यूपीएससी के सिलेबस से रिलेटेड है, ठीक है। जीएस पेपर थ्री में हम बात करेंगे तो inclusive growth and government policies intervention आ जाएगा। टू में बात करेंगे तो सामाजिक न्याय आ जाएगा, सोशल जस्टिस, और वन की बात करेंगे तो माइग्रेशन, सोशल इश्यूज आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे यही मुद्दा लिखा हुआ है that ये जो Bonded Labour है वो एक स्लेवरी जैसा ही है, ठीक है। ये जो इमेज देख रहे हो आप, ये इमेज अभी हाल ही में रिसेंटली <clears throat> जो कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स ने ये पॉलिसीज इंप्लीमेंट की थी, जिसकी वजह से क्या होगा कि जो Bonded Labour है उनको थोड़ी सी रिलैक्सेशन मिल जाएगी और जो एम्प्लॉयर हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो काम करना चाहते हैं, जो निवेश करना चाहते हैं, व्यापार करना चाहते हैं, उनको थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा इससे, ठीक। फ़ायदा ये होगा कि उनको एक फ्री हैंड मिल जाएगा एम्प्लॉयर्स को, एम्प्लॉयज़ को निकालने का, फ्री हायर एंड फायर, ठीक है। लेबर का कोई इंस्पेक्शन नहीं होगा वहाँ पे जो फैक्ट्री होगी, ओके, कोई इंस्पेक्शन नहीं होगा, गवर्नमेंट का कोई इंस्पेक्शन नहीं होगा। नो रोल ऑफ यूनियन, कोई यूनियन कुछ संगठन वाला चीज़ नहीं होगा, ठीक। तो जो कंपनीज हैं वो ये कह रही हैं कि ये एक तरीके की फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगी, ठीक, लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगी, कंपटीशन भी प्रोवाइड करेगी। और जो डायरेक्टर जनरल हैं इन्होंने कहा है कि this change will give immense flexibility to industry, labour practice and all. लेकिन लेबरों ने यहाँ कहा है कि भाई जब एम्प्लॉयर हायर एंड फायर करेगा तो हमारी तो सोशल सिक्योरिटी की धज्जियाँ उड़ जाएंगी ना, हमारे तो कोई बैकबोन ही हिल जाएगा सब कुछ। तो आप ये स्टेट को उन्होंने रिकमेंड किया है, स्टेट को रिक्वेस्ट किया है कि हायर एंड फायर वाले सिचुएशन मत रखिए, दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। They say it would be detriment to the workers and free hand employer को मिल जाएगा, and if government allow state amend laws, ठीक। ये तो ऊपर ऊपर की बात है। आइए हम डिटेल में ज़रा समझते हैं कि होता क्या है ये सिस्टम। देखो, लेबर जो है, आ, श्रम, लेबर हिंदी में कहते हैं, श्रम हिंदी में कहते हैं, वो कंकरेंट लिस्ट है। कंकरेंट लिस्ट मतलब कि इस पे राज्य और यूनियन सेंटर दोनों ही लॉ बना सकती है। तो मुद्दा यूं हुआ था कि सेंट्रल गवर्नमेंट और लगभग ये ऑब्जर्व की कि लेबर से रिलेटेड पूरे स्टेट्स में, जितने भी स्टेट्स हैं इंडिया में, लगभग हंड्रेड ऐसे प्रोविजंस हैं और चालीस सेंट्रल लॉज हैं, ठीक। ये एक अलग अलग इनइक्वल इनइक्वालिटी है हर जगह पे। कहीं गुजरात में लेबर की इनकम बहुत ज़्यादा है तो वहीं केरला में लेबर की इनकम बहुत कम है, इसलिए सोशो इकोनॉमिक स्टेटस जो केरला का है थोड़ा सा वीक है, ओके। वहीं पे झारखंड में इतना कम है और फिर अगर हम मुंबई में जाएं तो वहाँ बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो ये कंडीशन हर स्टेट में, हर राज्य में चेंज हो रही थी। तो सरकार ने क्या किया, गवर्नमेंट ने ये किया कि भाई इन सब को एक साथ मिला के एक कानून अलग से बनाया जाए, उसको हम नाम देंगे labour code, bills on labour code, ठीक। ये कब आया था? इसकी भी कमीशन थी, second national commission on labour 2002 में रविंद्र वर्मा जी ने इसको हेड किया था। उन्होंने रेकमेंड किया था कि ये जितने भी लॉज हैं उनको हम कंसोलिडेट कर सकते हैं। बोले तो क्या है? इंडस्ट्रियल रिलेशन से रिलेटेड, वेजेस से related, social security, safety, welfare and working condition, इन सबको हम एक में कर सकते हैं। ओके, और वो कैसे? वही चीज जो बिल पास हुआ था 2019 में ministry of labour and employment, जो कि चार बिल को इंट्रोड्यूस किया था to consolidate 29 laws. You can not imagine 29 laws को एक ही बिल में इन्होंने कंसोलिडेट कर दिया था। ठीक है, और ये जो कोड थे वो क्या रेगुलेट करते थे? Wages, industrial relation, social security, ये सारी चीजें। ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट स्टेप था। ऑफ कोर्स um, अगर आपको uh, कानून के तहत जाना है तो आप किसी एक ही कोड, लेबर लॉ या एक्ट के तहत जाएंगे, अदर um, बजाय कि आप उनतीस अलग लॉ की तरफ जाएं। ठीक है, वो बहुत ही टीडियस टास्क हो जाता है सबके लिए। This was the good step step. लेकिन नेक्स्ट जो हुआ, और इसके डिटेल में भी है यहाँ पे, द वेजेस एक्ट ये बना इसलिए था to regulate wage, bonus and bonus payment in all employments where in industry trade, ये इसीलिए बना था। ये जो चार चीजें हैं वो रिप्लेस करेगा ये। ओके, क्या रिप्लेस करेगा? The payment of wages act 1936, 48, 65, equal remuneration act, ये रिप्लेस करके आएगा the code of wages 2019। Okay, इसमें क्या इंक्लूड रहेंगे? कवरेज। जब हम कवरेज की बात करेंगे तो this code will apply to all the centre and state governments. ठीक है, और ये हर मामलों में अप्लाई होगा। जैसे इसकी कवरेज अप्लाई होगी रेलवेज में, इसकी कवरेज अब माइंस में, ऑयल फील्ड्स में। ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट्स भी इस पे डिसीजंस ले सकते हैं। फ्लोर वेजेस, जब फ्लोर वेजेस की हम बात करेंगे तो यहाँ पे कई तरीके की लिविंग अकाउंट्स आते हैं, जैसे different type of floor wages in different geographical areas. ठीक, फिर fixed amount of minimum wages. ठीक, जो मिनिमम अमाउंट, जो फिक्स्ड अमाउंट होगा um, वो minimum wages will be notified by the central and state government, ये नोटिफाई करेंगे। उसके बाद आएगा ओवर टाइम। ओवर टाइम का इन्होंने बताया है कि अगर बंदा ओवर टाइम कर रहा है, लेबर ओवर टाइम कर रहा है, तो जो उसके वेजेस के चार्जेस हैं सेम वही देना पड़ेगा या फिर डबल होगा, normal the rate of the wages. ठीक है, सेकंड डिडक्शन। सो डिडक्शन में भी इन्होंने कहा है कि these deductions should not exceed 50% of the employees total wage. ठीक, जो भी डिडक्शंस हो रहे हैं, और अभी हम डिडक्शन के बारे में बात करेंगे। ठीक है, डिटर्मिनेशन ऑफ बोनस, फिर वही फैक्ट्री वाली चीज़ें कि हम साढ़े आठ परसेंट बोनस देंगे आपको हर हर साल और फिर ट्वेंटी परसेंट एनुअल बोनस मिलेगा। ठीक है, एडवाइजरी बोर्ड्स इसमें है। एडवाइजरी बोर्ड्स का अगर हम बात करें तो the central advisory board will consist of employers, employee, independent person वगैरह होंगे। ऑफेंस रिलेटेड इसमें प्रावधान है। जेंडर डिस्क्रिमिनेशन से रिलेटेड है, क्योंकि ये जो कोड है वो जेंडर प्रोहिबिशन को हटाएगा and recruitment of both male and female workers equal proportion में इंट्रोड्यूस करेगा। ठीक, तो ये सारी कुछ चीज़ें जो हमें यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट मायने रखती हैं। थोड़ा सा डिटेल में अगर हम जाएंगे दोस्तों तो यहाँ बात कर रहे हैं ये कि one of the India's hastily pass labour code ये है gives legal sanction to the horrific, ये तो हमने बात कर चुकी है क्रेडिट एडवांस की। इन्होंने कहा है यहाँ पे दो मामले हैं जिनको इन्होंने कंपेयर किया है, एक है सब रूल टू क्लॉज सिक्स और एक है compare with section eighteen F section two section eighteen sub clause two F one. हालांकि इतने डिटेल में भी आपको नहीं जानना है, मैंने सिर्फ मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे एक कंपैरिजन है क्योंकि दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट हैं। कॉन्ट्राडिक्टरी ये हैं कि जो मिनिमम वेज है सेंट्रल रूल्स के हिसाब से, जो मिनिमम वेज है उसमें रूल नंबर 21 कहा है डिडक्शन के बारे में बताया है, यही डिडक्शन जो हमने अभी पिछले में पढ़ा है, डिडक्शन के बारे में पढ़ा है। Deduction is permissible from the wages of worker. जो उसकी आय है, इनकम है, उसकी जो पगार है, उसमें से डिडक्शंस होंगे। अब कैसे डिडक्शन होंगे? फॉर एग्जाम्पल कि अगर किसी आ, आ, किसी लेबर ने एडवांस लिया है, ठीक है, और जब वो एडवांस पूरा हो रहा है, ठीक, जितने देर में वो एडवांस पूरा होगा तो उस पर डिडक्शंस होंगी, ठीक है। यहाँ पे लिखा है deductions for recovery of advance for adjustment of over payment of wages, ठीक है। Such an advance do not exceed equal wages of, ठीक है, एडवांस उतना ही दे सकते हैं कि जितना कि उसके दो महीने की सैलरी, दो महीने की जो वेजेस हैं वो एक्सीड ना हो, ठीक। लेकिन यहीं पे जो आर्टिकल सेक्शन 18(2 ये कॉन्ट्रोडिक्ट कर रहा है, वो खुली छूट दे रहा है यहाँ पे कि डिडक्शन लो और पूरी डिडक्शन लो, रिकवरी होनी चाहिए what ever in nature, चाहे वो ट्रैवलिंग का एक्सपेंस हो, चाहे कन्वेंस एक्सपेंस हो, आप उस पर इंटरेस्ट भी लगा सकते हो। और ये एक तरीके से एम्प्लॉयर को पूरी छूट दे रहा है कि उसको आप कितना भी एडवांस दे सकते हो और बेस्ड ऑन जितना आपने एडवांस दिया है आप उस पर इंटरेस्ट लगा सकते हो। और फिर भले वो लेबर कुछ भी क्लेम करे, चाहे ट्रैवलिंग एक्सपेंस क्लेम करे, चाहे कोई भी क्लेम करे, आप ईजिली लगा सकते हो। So adjustment of over payment of wages. अब इससे क्या होगा? इससे ये है कि इन मैनिपुलेशन से क्या होगा, that the cap of not more than two month of worker wages, ठीक है, इससे यही होगा द एम्प्लॉयर जो है उसको एक्चुअली ढेर सारा पैसा दे सकता है। तो जो लेबर है वो ऑफ कोर्स कहीं ना कहीं वो पैसे का ही तो मारा है, राइट, पैसे का ही मारा है और वो पैसा लेते रहेगा और अपनी सर्विस देते रहेगा, तो एक विशियस साइकिल बन जाएगी, ठीक है। इसमें वो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट ऐड करेगा। आपने बहुत सारी मूवीज़ देखी होगी पुराने टाइम पे जहाँ पे अमिताभ बच्चन जी की और धर्मेंद्र की उनकी कई सारी मूवीज़ थी जहाँ पे ये एक पगार से रिलेटेड बड़ी बड़ी सारी मामले हुआ करते थे। ओके, जहाँ पे आ, आ, ना कि इनको सही पगार मिलती थी, पगार मिलती थी भी तो इंटरेस्ट काट लिया जाता था। इंटरेस्ट अगर नहीं भी कट रहा है तो एडवांस लिया था, उस एडवांस को इसमें काट रहे हैं, ठीक। सो, यही चीज़ है। और दूसरा है कि legalise, it has legalize the charging of an interest rate by employer on such advances, लेकिन ये मेंशन नहीं किया गया है कि भैया कि वो इंटरेस्ट रेट क्या होंगे, ठीक है। The net impact is an open sanction for the bonded labour system flourish, कोई डिटेल नहीं है। तो अब पाँच परसेंट दस परसेंट ये जो मर्जी के मालिक हैं, कितने भी आप चार्ज कर सकते हैं यहाँ पे। इस मामले में सबसे बड़ी चीज़ें आती हैं, अगर मैं आ, मैंने कहा था केस स्टडी के बारे में हम पढ़ेंगे यहाँ पे, तो ये सारी चीज़ें हमने अभी ये पढ़ी है। केस स्टडी में ये पता चलता है कि राजस्थान में एक सिचुएशन आई थी, ठीक है, जहाँ पे राजस्थान के एक बारन डिस्ट्रिक्ट है, बारन डिस्ट्रिक्ट में एक जो हमारे आदिवासी थे, प्रिमिटिव ट्राइब थे, जिनका नाम था सहरिया, ये लोग अपर कास्ट वहाँ पे जितने हिंदूज थे, सिख थे, उनके लिए काम करते थे। और इतनी ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन झेलना पड़ा इनको कि रेप तक का मामला चला गया जब ये पैसा नहीं दे पा रहे थे। और कौन थे वो? वो कुछ गवर्नमेंट ऑफिशियल थे, कलेक्टर से लेके आईएएस ऑफिसर्स, आप सोच सकते हैं, वहां से लेकर बिल्कुल नीचे तक, ठीक है, जमींदार हो गए, साहूकार हो गए, ठीक है, जो लेंडर हो रहे हैं, वो सब मिल के एक तरीके से होलिस्टिकली ये लोग एक्सप्लॉइट कर रहे थे इस कम्युनिटी को, इस आदिवासी को, ठीक है। इनफैक्ट ये लोग जो जो कलेक्टर हैं वो तो एक्नॉलेज भी नहीं कर रहे थे कि ये Bonded Labour के कैटेगरी में आएंगे, ठीक है। इनफैक्ट बंधुआमजदूर कैटेगरी में भी ये नहीं आने दे रहे थे, उनको पेपर वर्क नहीं होने दे रहे थे इनका। तो इस वजह से इनको सोशल इशू, सोशल सिक्योरिटी और एक एक्सप्लॉयटेशन का सामना करना पड़ रहा था, ठीक है। वहीं पे देखा गया कि नागपुर में एक सर्वे किया गया, नागपुर में mining cluster of Nagpur district, Nagaur district of Rajasthan, sorry, यहाँ पे जो जो Bonded Labour हैं उन्होंने अपने एम्प्लॉयर से कुछ लगभग एक हज़ार से डेढ़ लाख तक की एडवांस लिया है, और उनमें से फिफ्टी परसेंट ऐसे हैं कि जो कि अब एडवांस इसलिए लिया है कि जो पुराने उनके लेंडर्स हैं जिन्होंने पैसे, उनका पैसा देने के लिए, मतलब कि एडवांस तो लिया ही है और पैसा भी पे करने के लिए फिर से वो एडवांस ले रहे हैं। तो आप समझ रहे हैं कि कर्ज तले उनकी ज़िंदगी दबी हुई है, ठीक है। आ, हमारे आ, बहुत अच्छे शायर हैं मनोहर राणा साहब, उनका एक बहुत प्यारा, उनकी बहुत प्यारी लाइन है। उन्होंने कहा था कि आ, बदकिस्मती गरीबी की मौत तक पीछा न छोड़ी, ज़मीं भी खोदी गई तो ज़मीं निकली कंकड़ी की। मतलब यही है कि बदनसीब इतने हैं गरीब कि मौत तक पीछा नहीं छोड़ रही है, जब दफन करने के लिए उनको ज़मीन खोदी गई तो वो भी उसमें भी कंकड़ पत्थर थे। तो ये हाल था कुछ, तो ऐसा ही सिस्टम है। और इनफैक्ट जो हमारी पार्लियामेंट है वो डिनाई करती है कि भाई Bonded Labour कुछ नहीं है, हमारे यहाँ Bonded Labour नहीं है, हमने हटा चुका है जब हमने एबॉलिशन कराया था Bonded Labour का, अब कोई सिस्टम नहीं है यहाँ पे, ठीक है। सो इनफैक्ट कभी सुप्रीम कोर्ट ने भी, जो हमारे एपेक्स कोर्ट है, उन्होंने भी, सुप्रीम कोर्ट ने भी बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया नहीं इस इस मामले पे, तो इसलिए ये मामला चलते रहा चलते रहा और अभी भी कैसा कुछ है, ठीक है। <clears throat> तो सबसे बड़े जो <clears throat> रिवोल्यूशनिस्ट थे, रिफॉर्मर थे, बी आर अंबेडकर साहब, खुद एक दलित थे। और ये पाया गया है कि जितने भी उस स्टडी में ये पाया गया था कि जितने भी ये लैंडलेस वर्कर्स हैं वो लगभग दलित हैं, ठीक है। और दलित वर्कर में छप्पन प्रतिशत उनकी आबादी थी, ठीक है। छप्पन प्रतिशत आबादी दलित वर्करों की थी जो वहां पे काम कर रहे थे बंधुआ मजदूर बनके, जिनको मात्र तीन परसेंट लेंडर ही कंट्रोल कर रहे थे, मात्र तीन परसेंट जो साहूकार थे, जो जमींदार थे, जो इनको पैसा दे रहे थे, उनकी मात्र तीन परसेंट थे। और ये तीन परसेंट छप्पन परसेंट पे को एक्सप्लॉइट कर रहे थे। क्यों एक्सप्लॉइट कर रहे थे? क्योंकि उनके पास लैंड नहीं थी, लैंडलेस लेबर थे ये। और जिसके पास ज़मीन नहीं होती है उसके पास ये सामाजिक आर्थिक व्यवस्था उसको झेलनी पड़ती क्योंकि उसके पास कोई पूंजी नहीं है, ठीक है। तो the vast the vast proportion of landless agriculture labour in India is to date are Dalits. Dalit ही हैं सबसे ज़्यादा अगर आंकड़ों के हिसाब से देखा जाए तो। तो अंबेडकर जी का ये कहना था कि जो Democracy है, ठीक है, वो उसका ये मतलब नहीं है कि आप वोट देके और अधिकार छीन लो। Democracy का मतलब ये है कि वन मैन वन वोट, मतलब one man one value possible is workers economic freedom, ठीक है। वर्कर्स इकोनॉमिक फ्रीडम इवेंचुअली, बहुत डीप थॉट्स थे इनके, तो ये प्रोफेस कर रहे हैं यहाँ पे। इनफैक्ट उन्होंने बहुत ही पहले समझ गए थे वो कि जो इकोनॉमिक, जो सामाजिक ये बंधुआ मजदूरी हो रही है, ये एक बहुत ही एक्सट्रीम फॉर्म है कोर्जन का, ठीक है, बहुत एक्सट्रीम फॉर्म है कोर्जन का। और अगर आप कहेंगे कि हम आपको पॉलिटिकल फ्रीडम देते हैं, उससे क्या उखाड़ लेंगे आप? कुछ नहीं उखाड़ पाएंगे जब तक आपके पास आर्थिक स्थिति नहीं ठीक है, जब तक आपके पास पैसा रुपए नहीं है, आप अपने आप को बैलेंस नहीं कर पा रहे हो, अपने फैमिली को नहीं चला पा रहे हो, आप कुछ नहीं कर पाओगे, राइट। सो इनका यही मतलब है, पॉलिटिकल फ्रीडम देने से क्या होगा? आप इकोनॉमिकल फ्रीडम दीजिए, आप सोशो इकोनॉमिक कंडीशन ठीक करिए, सामाजिक आर्थिक सिचुएशन को बराबर करिए, तब जाके मामला सेट होगा, ठीक है। So while he propose the complete recast of rural and agriculture land structure, ये बहुत फेवर में थे। गांधी जी का कहना था कि चेंज ऑफ हार्ट करिए, ठीक है। किसी इंसान को बदलना है तो उसके हृदय परिवर्तन करिए। और अंबेडकर जी का कहना था कि कि बाय द लॉ, किसी इंसान को अगर बदलना है तो भाई आप हृदय परिवर्तन का इंतजार मत करिए, आप कानून के साथ जाइए, कानून का दरवाज़ा खटखटाइए, वहीं से आपको न्याय मिलेगा। क्या पता जिसका हृदय परिवर्तन ही नहीं हो रहा तो आप किस कब तक इंतजार करेंगे, ठीक है। ये by the law by the law वाला फंडा याद रखना। He also defined democracy as resting on two premises that economic rights, जिसमें से एक प्रीमाइसेस तो यही है जो हम डिस्कस कर रहे हैं, labour codes. An individual must not require to relinquish his constitutional right. मतलब कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, आप, मैं या कोई भी, अपनी संवैधानिक अधिकार को किराए पे नहीं रख सकता है, ठीक है। किसके वजह से? अगेंस्ट कुछ चंद पैसों की वजह से, इकोनॉमिक सिचुएशन की वजह से उसको नहीं, और जो रखवाता भी है वो भी अनएथिकल है, ठीक। तो अंबेडकर साहब का बहुत पुराना कथन है ये कि ज़िंदगी बड़ी होनी चाहिए, लंबी नहीं। I like the religion that teaches liberty, equality, fraternity. ये बहुत सॉलिड लाइंस हैं, Ethics में यूज़ हो सकते हैं, हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में, ठीक है। यहाँ पे यही बात की गई है कि क्या इनइक्वालिटीज़ है, कैसे दूर कर सकते हैं। तो दूर यही कर सकते हैं कि सेंटर और स्टेट को मिल के यहाँ काम करना पड़ेगा। स्टेट को जो है, जो राज्य सरकारें हैं, उनको इंटरवीन करना पड़ेगा ऐसे कानूनों को ले आने से, ठीक है। कि we understand कि यूनियन में बहुत यूनियन गवर्नमेंट की मेजॉरिटी है लोकसभा में, राज्यसभा में भी कहीं कहीं है, लेकिन ऐसे कानून को ले आने से बचाना पड़ेगा जो इनइक्वालिटी का बेस बने, ठीक है। और स्पेशली जो हमारे प्रिविलेज्ड क्लास हैं, जो क्लासेस हैं, जो कास्ट हैं, ठीक है, उनके जो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जो दलित को, जो अंडर प्रिविलेज्ड हैं, जो अनटचेबल्स हैं, उनको ऊपर ले आने के लिए, ठीक। मुझे एक बात बताइए आप कि अगर इन मजदूरों को कॉन्स्टिट्यूशन के तहत अगर सेफ जाना पड़ेगा तो वो किस किस आर्टिकल से जा सकते हैं? एक तो अपना प्रियम्बल है, प्रियम्बल खुद बताता है socio economic socialist secular republic, ठीक। दूसरा आर्टिकल हमारा है आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, तीसरा है आर्टिकल 19 और फिर चौथा है आर्टिकल 23। आर्टिकल 23 में फोर्स्ड लेबर की बात की गई है, Bonded Labour की बात की गई। बॉन्डेड तो नहीं लिखा है लेकिन फोर्स्ड लेबर की बात की गई है। डीपीएसपी में जो हमारा आर्टिकल है वो आर्टिकल 42 है, 42 एंड 43, ठीक है। इन केस अगर आप चाहते हैं तो I will be glad to see कि, कि क्या होते हैं ये आर्टिकल फोर्स्ड लेबर के पर्सपेक्टिव में, आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, ओके। और फिर आईपीसी, आईपीसी का कौन सा ऐसा सेक्शन है जो फोर्स लेबर के बारे में बात करता है, ये कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। आईपीसी का कौन सा ऐसा सेक्शन है जो फोर्स लेबर के बारे में बात कर सकता है, जहां पे आपको गिरफ्तार भी हो सकते हैं आप अगर आप बंधुआ मजदूरी करा रहे हैं तो, फोर्स लेबर करा रहे हैं तो, ठीक। और एक Prelims फैक्ट, ये क्वेश्चन मैंने मेंशन किया है, I would request you guys to kindly comment here. ये भी फंडामेंटल राइट से रिलेटेड है जहां हम बात कर रहे हैं, ठीक है, to labour laws in India do not pertain. Comment करके बताइए, फिर हम इस पर चर्चा करेंगे। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो है आ, बहुत ही ज़बरदस्त है, Gabriel's Boric acid test. Gabriel साहब जो चीले हमारे कंट्री है आ, उसका प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत चुके हैं और ये एक ऐतिहासिक, एक हिस्टोरिकल विन है और ये उस कंट्री के सबसे यंगेस्ट प्रेसिडेंट रह चुके हैं। ठीक है, मैं बात कर रहा हूँ इस आर्टिकल की। यहाँ पे जो मेंशन है Gabriel Boric acid test, the Chile's president elect. ठीक है, इस आर्टिकल से हमें कुछ सीखने को मिल सकता है। सीखने को ये मिलेगा, सबसे पहले तो हम थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड जान लेंगे क्या है। ठीक है, तो ये जनाब थे लेफ्टिस्ट कैंडिडेट, ठीक है, जो कि थोड़े सोशलिस्ट हैं। ठीक, तो Mister Boric told supporters that he would look after the democracy and promising curbs on Chile's neo liberal free market. तो मुद्दा ये हुआ था कि आ, <clears throat> कुछ पह, महीने पहले जो इनके प्रेसिडेंट थे सेबेस्टियन, ठीक है, पिनेरा, उन्होंने ट्रांसपोर्टेशन की जो प्राइसेस हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन जो ट्रेड एंड कॉमर्स वाला है, उसके टैरिफ को, उसके प्राइसेस को, टैक्सेस को बढ़ा दिया था और कम करने का नाम नहीं ले रहे थे। तो इस वजह से एक अनएंडिंग प्रोटेस्ट चालू हो गया। और सबसे ज़्यादा पता है, मज़ेदार बात यह है कि जो स्कूल के बच्चे हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट किया है इसमें, सबसे ज़्यादा स्कूल के बच्चे। कहा जाता है कि इस पूरे कंट्री में लगभग मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन वो यंग है और वो स्कूल के बच्चे हैं, इलेवन ट्वेल्थ वाले बच्चे, और उन्होंने पार्टिसिपेट किया है। ठीक है, इस वजह से आ, आ, इन्होंने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को बहुत सपोर्ट मिला और जीत चुके हैं। इनफैक्ट जो प्रेसिडेंट बोरिक हैं उनकी पहली स्पीच ही यही थी, वो शुक्रिया अदा करना चाहते हैं उन बच्चों का, उन स्टूडेंट्स का जिन्होंने इस सोशल सो, सोशलिस्ट रिफॉर्म को सपोर्ट किया है। ठीक, तो हुआ यूँ था कि ये जो आ, जो प्रेसिडेंट बने हैं रिसेंटली, एक लंबी जर्नी इन्होंने तय की है। बेसिकली ये उस टाइम की बात है जब ये जो प्रेसिडेंट हुआ करते थे सैल्वाडोर एलेंडे। सैल्वाडोर एलेंडे एक सोशलिस्ट पार्टी के बहुत पॉपुलर लीडर रहे हैं। ठीक है, ये पहले ऐसे लीडर रहे हैं जो एक मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी फॉलो करके प्रेसिडेंट बने थे लैटिन अमेरिका के। ठीक है, बहुत ही अच्छे तरीके से, मतलब 70 में बने, 73 में उन्होंने खुद सुसाइड कर लिया एक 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 अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस में, popular unity government. So basically क्या हुआ था कि जो यूएस के प्रेसिडेंट थे उस टाइम पे, प्रेसिडेंट निक्सन, उन्होंने इनकी लोकप्रियता को देख के इन्होंने कहा कि भाई इनके खिलाफ अब मोर्चा निकालो। तो इसी प्रेशर में आके इन बेचारे ने सुसाइड कर लिया था, और लेकिन मर तो गए लेकिन ये अमर हो गए। इनकी बहुत सारी ऐसी स्टेप से जो बहुत सारे ऐसे कदम थे जो उन्होंने उस समय पे उठा सकते थे, वो आज जो प्रेसिडेंट बोरिक बने हैं वो उठाए हैं। उनकी लेगेसी को बोरिक अब आगे लेके जाएंगे, क्योंकि ये एक लिबरल डेमोक्रेसी फॉर्म करना चाहते थे लैटिन अमेरिका में, और आज वो प्रेसिडेंट बोरिक फॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, तो जब ये इन्होंने सुसाइड किया 1973 में, तो चील में मिलिट्री कूप हो गया था। ठीक, मिलिट्री कूप आप जानते ही हैं कि जो मिलिट्री होती है उसकी सरकार, उसकी सरकार मतलब उसका रूल हो जाता है, जैसे हमारे हिटलर साहब ने किया था, कैप्चर कर लिया था, अथॉरिटेरियनिज्म हो गया था। ठीक है, जैसे म्यांमार में हुआ है, ठीक है, जैसे अभी कहाँ किस कंट्री में था, इजिप्ट में, इजिप्ट में थोड़ा पहले हुआ था। ठीक है, सो मिलिट्री कूप हो गया था, तो मिलिट्री के अंदर थोड़े बहुत रेस्ट्रिक्शंस थे, तो डेमोक्रेसी ऑफ कोर्स नहीं फ्लो हो पाएगी वहाँ पे। तो बहुत संघर्षों के बाद आज जाके इनको ये इलेक्शन जीते हैं, और कहीं ना कहीं ये जो इनके जो कॉम्पिटिटर थे वो बताया जा रहा है कि जिन्होंने मिलिट्री कूप किया था, जनरल पिनोचेट, ठीक है, उनके फॉलोअर थे मिस्टर कास्ट, जो इनके कॉम्पिटिटर थे, वो इलेक्शन हार चुके हैं। और ये कहा जाता है कि 1973 से लेकर 1990 तक के बीच में लगभग 3000 लोगों की मौत हुई, डिसअपियर हो गए, गायब हो गए थे। ठीक है, तो सीखने वाली ये बात है इस पूरे सिचुएशन में, इस पूरे आर्टिकल में, कि जो जनरल आ, क्या नाम था इनका, पिनोचेट, जनरल पिनोचेट थे जिन्होंने मिलिट्री कूप किया था, उन्होंने अपनी जो इकोनॉमी थी वो शिकागो बॉयज़ को दे दी थी। मतलब कि इकोनॉमिस्ट का नाम रखा गया था शिकागो बॉयज़, जहां पे ये एक्सपेरिमेंट किए थे न्यू लिबरलिज्म। न्यू लिबरलिज्म मतलब कि सब कुछ प्राइवेट कर दिया था, एवरीथिंग वाज प्राइवेट, चाहे वो हॉस्पिटल से हो गया, चाहे वो कॉपर रेवेन्यू हो गया। बेसिकली कॉपर सबसे ज़्यादा इनके यहाँ एबंडेंस में है, तो कॉपर को भी ये प्राइवेट सेक्टर में दे दिए, और हेल्थ को भी दे दिए, और बहुत सारी चीज़ें थी जो मेजॉरिटी ऑफ थिंग्स वो प्राइवेट सेक्टर में चली गई। तो जब प्राइवेट सेक्टर में चली गई, फिर जो बेसिक चीज़ें थीं, जो पब्लिक सर्विसेज की चीज़ें थीं, वो हिंडर होना शुरू हो गई। ठीक है, उस पर ध्यान नहीं गया, इकॉनमी धीरे होने लगी। इकॉनमी एक टाइम पे ऐसी आ गई थी कि यहाँ पे शायद मैंने मेंशन किया है कि नहीं, हाँ, एक टाइम पे इकॉनमी ऐसी आ गई थी कि जो इस कंट्री की 25% ऑफ वेल्थ है वो 1% ऑफ जो यहाँ के प्राइवेट प्लेयर्स थे उनकी ओन थी। World's large income with 1% of population owning 25% of income health United Nation according to. तो ये सिचुएशन आ गया था कि उस पूरे कंट्री का 25% इनकम 1% ऑफ द पॉपुलेशन ले रही है। तो ये तो बहुत ही सिचुएशन ऐसी चीज़ प्राइवेट कर देंगे तो शायद ऐसा ही हो जाएगा। तो ये सीख इंडिया के लिए यही है कि Um, privatization is not a successful और may be most trusted way कि हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं किसी चीज़ को, लेकिन एक संतुलन बना रहना चाहिए सरकार और प्राइवेट कंपनीज में। तो यहाँ पे लिखा है कि Mister Jackson told us that Boric government is going to do a few, ये सारी चीज़ें क्या क्या करेंगे ये कि जो टैक्सेस है, जो वेल्दी पीपल हैं उन पे टैक्सेस बढ़ाएंगे, ठीक है। Demand and increase in the share of copper revenue against multinational corporation, जो कॉपर रेवेन्यू है उनका शेयर, जो भी मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन उनका शेयर बढ़ाएंगे ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा वो सोर्स इकट्ठा कर सकें। Pension scheme, pension scheme system को रिफॉर्म करेंगे, इसलिए रिफॉर्म करेंगे क्योंकि जो इन साहब की मिलिट्री कूप की सरकार थी पिनोचेट, उन्होंने पेंशन स्कीम को भी प्राइवेटाइज कर दिया था, ठीक है। पब्लिक सर्विस, पब्लिक डीलिंग से रिलेटेड जो भी चीज़ें थी वो प्राइवेटाइज कर दिया था, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या करेंगे कि लार्ज स्केल पे रीडिस्ट्रीब्यूशन करेंगे फंड का और स्टैब्लिश करेंगे एक अच्छी डेमोक्रेसी जहां पे सोशल, इकोनॉमिक और रिपब्लिक स्टेट उसको कहा जाएगा। सो, एक बहुत अच्छा जीता जागता एग्जाम्पल था, हमें सीखना चाहिए, कुछ स्टेप्स इनसे लेने चाहिए। और this was this article. Now let me go through here. तो हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो है J&K से रिलेटेड। सो, आजकल वैसे ही संसद में बहुत तेज़ी से काम चल रहा है, कोई भी बिल, कोई भी एक्ट, ऑर्डिनेंस बिल में कन्वर्ट हो रहे हैं, बिल जो है एक्ट में कन्वर्ट हो रहे हैं। अभी देखिए जॉइंट पार्लियामेंट मीटिंग होने वाली है, जेपीसी बैठने वाली है आ, उस पर डेटा प्रोटेक्शन रूल पे। सो, बहुत तेज़ी से काम चल रहा है, ठीक है। क्यों चल रहा है? इलेक्शंस भी तो आ रहे हैं। खैर हमारा मुद्दा वो नहीं, हमारा मुद्दा ये है कि हम समझेंगे डीपली इनसिक्योर Union Territory, जब हम J&K की बात कर रहे हैं। हम सबको पता है कि 2019 में Jammu and Kashmir reorganisation act pass हुआ था, जो जिसकी वजह से जो <clears throat> पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है वो थ्री टियर में डिवाइड हो गया था, ठीक। तो आज हम बात करेंगे the autonomous hill development council of Leh and Kargil से रिलेटेड क्या चुनौतियां हैं वहां पे। ये GS2 से रिलेटेड टॉपिक है, लोकल सेल्फ गवर्नेंस, एग्जीक्यूटिव। ये है वो पूरा एरिया, ये पूरा एरिया Ladakh का है। Ladakh सबसे बड़ा एरिया है वहां पे, ठीक। उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर, फिर कश्मीर का आता है और फिर जम्मू का आता है, ठीक है। ये जम्मू का आता है, फिर कश्मीर का सबसे छोटा एरिया कश्मीर का है, फिर Ladakh का है, ठीक। So the J&K government has approved the creation of separation of administration division, ये तो बेसिकली जो Ladakh है इसमें दो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन होंगे, एक डिवीजन होगा लेह का, एक डिवीजन होगा कारगिल का। ठीक, इन दोनों डिस्ट्रिक्ट में दो डिवीजन होंगे और जिसका हेडक्वार्टर होगा लेह में। ठीक, Ladakh was earlier a part of Kashmir division, लेकिन उसके बाद चेंज कर दिया गया था। ये आप देख रहे हैं इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव कश्मीर इसका पार्ट था, लेकिन अब जो है ये सेपरेट पार्ट हो गया, इसीलिए इसको थ्री टीयर बोल रहे हैं। ठीक है, तो बेसिकली जो पहले ही सरकार थी उन्होंने जो L A D C L A H D C जो Ladakh autonomous hill development council है, Leh and Kargil give autonomous Ladakh region, these hill develop council have local administrative power. ठीक है, आसपास की चीज़ों को एडमिनिस्टर करने, कंट्रोल करने के लिए इनको लोकल एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दिया गया है। इसके बारे में हम जान लेते हैं। हुआ यूं, रिसेंटली अभी कुछ एनटीपीसी ने एक डील साइन की है Ladakh ऑटोनोमस हिल इसके साथ to set up a first green hydrogen mobility project. ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको आप कर सकते हैं। ठीक है, so the council was created उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था, जिसके टोटल तीस सीटें हैं and four councillor nominated as by the government. ठीक है, तीस सीटें हैं और टोटल काउंसिलर जो है वो गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेट होंगे। The executive arm of the councillor consist of executive committee and the chief executive councillor committee. ठीक है, दो हिस्सों में है, चीफ चीफ एग्जीक्यूटिव और executive and four other executive councillor, जो इसके बारे में बात हुई है। ठीक, so the autonomous hill council will work with, जो है वो पंचायत, जो हिल काउंसिल है, ये पूरा हिल काउंसिल वो क्लोजली वर्क करेगा पंचायत के साथ, उसके इकोनॉमिक डेवलपमेंट से रिलेटेड जो डिसीजन है, हेल्थ केयर से रिलेटेड डिसीजन है, एजुकेशन, लैंड टैक्सेस, गवर्नमेंट, इससे रिलेटेड जितने भी सारे डिसीजन हैं वो एक मिलजुल के पंचायत के साथ ये हिल काउंसिल डिसाइड करेगा in the presence of executive councillor and chief executive and executive councillor. ठीक है, बेसिकली यहाँ पे जो मुद्दा आ रहा है, सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो पॉपुलेशन है वो बुद्धिस्ट पॉपुलेशन, लगभग सेवेंटी टू एटी परसेंट जो बुद्धिज्म डोमिनेटेड पॉपुलेशन है और बाकी मुस्लिम है यहाँ पे। तो ये लोग हैं वो डिमांड कर रहे हैं एक स्टेट की, और ऑलमोस्ट 99% ऑफ जनता वो इनको ही फॉलो करती है। ठीक है, पहले दो यूनिट हुआ करते थे और उस यूनिट की बात यहाँ की गई है। The officers are overwork, there has been so यहाँ पे हाँ द एपेक्स बॉडी यहाँ मेंशन है, the apex body of Leh and democratic alliance. तो यहाँ पे दो बॉडी हुआ करती है, दो बॉडी अब वो एक ही हो गई है और दोनों डिमांड कर रही the apex body Leh and Kargil Democratic Alliance. These groups represent nearly all religion and political things in Ladakh and they initially different ideas. जो इनका कॉमन आइडिया है वो स्टेटहुड का। आप कह रहे हैं भैया हमें राज्य दो, पहले राज्य था, उसके बाद यूटी हो गया, अब कह रहे हैं कि अब हमें राज्य चाहिए, हमें अपना, अगर राज्य नहीं भी आप दे रहे हो तो हमारा एक अपनी पहचान होनी चाहिए, एक कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। तो इन्होंने कहा है कि it has demanded the implementation of sixth schedule for the union territory to guard against the demographic change and dilution. ठीक है, ये सेम चीज हुई थी I think north east state में, जिन्होंने डिमांड किया था उनको मिला था। तो यही कह रहे हैं जब आपको उनको दिया था तो आप हमें भी दीजिए। So the democratic constitution of the council has declared democratic decentralisation of process with the involvement of people at grass level. ठीक, तो यहाँ पे जो एक्ट इंपॉर्टेंट है वो ये है, जो not sorry act, the the most important discussion is the Buddhist dominated district of Ladakh demanded for their own state. ठीक है, सो जो मुद्दा है यहाँ पे, these includes, जो मुद्दा इसलिए है कि जो हालांकि स्टेट से यूटी तो कर दिया है, यूटी में तीन डिवीजन भी कर दिए हैं, लेकिन अभी भी सिचुएशन ठीक नहीं हो पा रही है। बेसिक चीज़ें हैं जो आम संसाधनों में जो चेंजेस लाने हैं वो नहीं आ पा रही है और इस वजह से यहाँ पे दिक्कतें आ रही हैं। आम संसाधन क्या है, जब transition of state to UT में these includes transport operators who are not able to renew their permit, transfer of ये जो भी एम्प्लॉयज़ वहाँ काम कर रहे हैं उनको प्रमोशन की uh, ये हो सकता है। दूसरा सोशल मीडिया से रिलेटेड, अभी भी सोशल मीडिया पे बहुत कर्व है, वहाँ पे ईजिली नहीं एंगेज कर पा रहे हैं लोगों को। ठीक है, तीन चीज़ें मैंने डिस्कस की वहाँ पे, इश्यूज रिलेटेड है, एक ट्रांसपोर्ट से, एक एम्प्लॉयज़ ऑफ हायर एजुकेशन उनका प्रमोशन नहीं हो रहा है, और एक सोशल मीडिया जो कि बहुत रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा रहे हैं वहाँ पे। ठीक है, सो ये पूरा मामला था। um, इससे रिलेटेड अभी ये मामला और गर्म हो रहा है, let's see कहाँ तक जाएगा, क्योंकि ये डिमांड कर रहे हैं एक सेपरेट स्टेट की, स्टेटहुड की डिमांड कर रहे हैं, जो कि सिक्किम नॉर्थ ईस्ट स्टेट किया करते थे। ठीक, तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी है शायद मेरे पास, यस, सो आप इसको बताइएगा, which amendment of the constitution is related to the reorganisation of linguistic basis. ठीक है, कमेंट करके बताइए। So we will discuss tomorrow and I hope आज का Editorial Analysis आपको समझ आया होगा। और please do not forget to like, share, subscribe और hit the bell icon please, ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, so in case if you have any questions please feel free to comment. ठीक है, हमारा एक कम्युनिकेशन है कमेंट का, जिसके जरिए हम बात करते हैं। ठीक है, शर्माइएगा मत, हिचकिचाइएगा मत। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।